Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily Current Affairs की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके साथ डिस्कस करेंगे बारह मई 2022 से related most important current affairs. तो दोस्तों ये लेक्चर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो लेक्चर आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, लास्ट तक सुनिएगा। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Studykar को फॉलो कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो पीडीएफ मिलेगा Telegram Channel पर, तो Telegram Channel ज्वाइन कर लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप इसका जो लिंक है वो यूज करके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। भारत में हर साल किस तारीख को नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है? तो नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है हर साल ग्यारह मई को। कब मनाया जाता है? ग्यारह मई को। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस दिन को मनाने का जो प्रमुख उद्देश्य है वो है भारत में जो साइंस है और जो टेक्नोलॉजी है उसके विकास को प्रदर्शित करना, दुनिया को यह दिखाना कि भारत जो है वो विज्ञान के क्षेत्र में और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में किस प्रकार से वर्क कर रहा है, यह इस दिन का उद्देश्य है। इसके पीछे की कहानी है। दोस्तों इस दिवस को मनाने का जो प्रमुख कारण है वो है ग्यारह मई उन्नीस सौ अंठानवे को भारत ने जो पोखरण राजस्थान में परमाणु हथियारों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था, इसी को याद करने के लिए ही हर साल नेशनल टेक्नोलॉजी डे ग्यारह मई को मनाया जाता है। दोस्तों उस समय यानी उन्नीस सौ अंठानवे में जो प्राइम मिनिस्टर थे भारत के वो थे अटल बिहारी वाजपेयी, और जो पोखरण में परमाणु हथियारों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ था हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति वैज्ञानिक कौन, एपीजे अब्दुल कलाम जी। ठीक है दोस्तों, तो उस समय के जो प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, तो उन्होंने ग्यारह मई को हर साल नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाने का फैसला किया और पहला दिवस मनाया गया ग्यारह मई उन्नीस सौ निन्यानवे को। दो हज़ार बाईस की थीम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि आपसे थीम पूछ ली जाती है कई बार एग्जाम में, तो ध्यान से सुनिएगा। Integrated approach in science and technology for a sustainable future, तो ये दो हज़ार बाईस की थीम है, तो इसे आप नोट कर सकते हैं। अब मई माह में जो अभी तक हमने प्रमुख दिवस सेलिब्रेट किए हैं उनको भी डिस्कस कर लेते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया और एक मई को ही गुजरात और महाराष्ट्र दिवस मनाया गया। तीन मई दो हज़ार बाईस को विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया है। दोस्तों मई का जो पहला मंगलवार होता है उस दिन अस्थमा दिवस मनाया जाता है, तो इस साल यानी दो हज़ार बाईस में तीन मई को मंगलवार था, तो इसलिए तीन मई दो हज़ार बाईस को विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया है। सात मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया गया। आठ मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया गया है। दोस्तों याद रखिएगा कि जो थैलेसीमिया दिवस है आ, ये थैलेसीमिया बीमारी के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए किया जाता मनाया जाता है। और थैलेसीमिया जो है वो एक अनुवांशिक बीमारी है जिसमें मनुष्य के जो ब्लड है उसमें आरबीसीएस की कमी हो जाती है, यानी जो लाल रक्त कणिका है उसकी कमी हो जाती है, तो इसके कारण उसे एनीमिया रोग हो जाता है। ठीक है, 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस भी सेलिब्रेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। 10 मई को साउथ कोरिया के नए प्रेसिडेंट के रूप में किसने शपथ ली है? तो इसका आंसर है यून सुक येओल। दोस्तों यून सुक येओल ने जो है वो साउथ कोरिया के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है और वो साउथ कोरिया के तेरहवें प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति चुने गए हैं। ठीक है दोस्तों, उन्होंने अपने देश में डेमोक्रेसी और अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की कसम ली है, यानी उन्होंने एक संकल्प लिया है कि वो आने वाले समय में अपने देश में डेमोक्रेसी को मजबूत करेंगे और इकोनॉमी यानी अर्थव्यवस्था को मजबूत करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, साउथ कोरिया के बारे में कुछ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। राजधानी है क्या? सियोल, और यह कोरिया का साउथ पार्ट है। यानी दोस्तों पहले यूनाइटेड कोरिया हुआ करता था, लेकिन उसके दो पार्ट हुए, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स कुछ और पॉइंट हैं उनको भी डिस्कस करते हैं। तो जो साउथ कोरिया है यह एलओसी के पूर्व में स्थित है। ठीक है, एलओसी के पूर्व में स्थित कौन है? साउथ कोरिया है। सैमसंग दुनिया की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियों में से एक है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल में है। कहाँ है दोस्तों? साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल में। हाल ही में कुछ प्रमुख नियुक्तियां हुई हैं, उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे इमैनुअल मैक्रोन फ्रांस के राष्ट्रपति बने हैं, रॉबर्ट गोलोब जो है स्लोवेनिया के प्राइम मिनिस्टर बने हैं, शहबाज शरीफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने हैं, अलेक्जेंडर वूसिक सर्बिया के प्रेसिडेंट बने हैं। ठीक है दोस्तों, और विक्टर ऑर्बन जो है वो हंगरी के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। भारत पाक युद्ध 1971 वायु योद्धाओं की याद नामक पुस्तक का विमोचन हाल ही में किसके द्वारा किया गया है? तो पुस्तक का नाम क्या है? भारत पाक युद्ध 1971 वायु योद्धाओं की याद, ये पुस्तक है। तो इसका विमोचन हाल ही में किसने किया है? तो हमारे देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। ठीक है दोस्तों, इस किताब का संपादन एयर मार्शल जगजीत सिंह और ग्रुप कैप्टन शैलेंद्र मोहन ने किया है। इस पुस्तक में दिग्गजों द्वारा विस्तृत विवरण में लिखे गए 50 स्वर्णिम लेख हैं, यानी 50 लेख लिखे गए हैं इस पुस्तक में। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, अब हाल ही में यानी 2022 में जो बुक्स रिलीज की गई हैं उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं, जो कि चर्चा का विषय रही हैं। चलिए ध्यान से सुनिएगा। Modi at 20 dreams meet delivery नामक पुस्तक को किसने लॉन्च किया है? ब्लू क्रॉफ्ट डिजिटल फाउंडेशन ने। टॉम ऑफ सैंड या रेत का मकबरा नामक पुस्तक किसकी है जिसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया है? तो उस पुस्तक के लेखक हैं Geetanjali Shree. How to prevent the next pandemic नामक पुस्तक बिल गेट्स ने लिखी है। फियरलेस गवर्नेंस किरण बेदी ने लिखी है। India Africa relations changing हॉरिजॉन्स नामक पुस्तक राजीव भाटिया ने लिखी है। अटल बिहारी वाजपेयी नामक पुस्तक को सागरिका घोष ने लिखा है। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नामक पुस्तक को नवदीप सिंह गिल ने लिखा है। किसने दोस्तों? नवदीप सिंह गिल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स के लिए जिस शुभंकर को लॉन्च किया गया है उसका नाम क्या है? तो दोस्तों हाल ही में जो खेलो इंडिया यूथ गेम है उसके लिए एक शुभंकर को लॉन्च किया गया है, तो उस शुभंकर का नाम क्या है? धाकड़। क्या नाम है दोस्तों? धाकड़ नाम है। और इसको लॉन्च किसने किया है? केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने। तो केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर और हरियाणा के जो चीफ मिनिस्टर थे मनोहर लाल खट्टर, तो उनकी मौजूदगी में जो धाकड़ नामक शुभंकर है उसको हाल ही में लॉन्च किया गया है। क्योंकि जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है उसका आयोजन 4 जून से 13 जून तक हरियाणा के पंचकुला के सहित अन्य शहरों में आयोजित होने वाला है। ठीक है, और खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चौथे संस्करण में लगभग 8,500 से अधिक खिलाड़ी भाग लेने वाले हैं। याद रखिएगा कि जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हैं उसमें गतका, थांगटा, कलारी पट्टू, मलखंब और योगासन जैसे जो पारंपरिक खेल हैं वो भी शामिल किए गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा दोस्तों, कई एग्जाम में पूछा जाएगा आने वाले, तो इस क्वेश्चन में आप स्टार जरूर लगाइएगा। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, फोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी को हाल ही में कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो दानिश सिद्दीकी को कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो आंसर है पुलित्जर पुरस्कार। यानी जो पुलित्जर अवार्ड है या पुरस्कार है ये किसे मिला है? दानिश सिद्दीकी को मिला है। ठीक है, तो दोस्तों जो दानिश सिद्दीकी हैं ये एक फोटो जर्नलिस्ट हैं। ठीक है, और दानिश सिद्दीकी के साथ उनके जो सहयोगी थे अदनान आबिदी, सना इरशाद मट्टू और अमित दवे, तो इन लोगों को भी पुलित्जर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। ठीक है, दानिश सिद्दीकी और उनके जो सहयोगी थे वो रायटर्स समाचार एजेंसी से थे। किस एजेंसी थे से थे? रायटर्स समाचार एजेंसी से। दोस्तों दानिश सिद्दीकी का पिछले साल निधन हो गया था जब वह पाकिस्तान में एक असाइनमेंट पर थे। दोस्तों हुआ क्या था कि जब पाकिस्तान सॉरी अफगानिस्तान, पाकिस्तान नहीं दोस्तों अफगानिस्तान में इनकी इनका निधन हुआ था। जब अफगानिस्तान में जो तालिबान है वो कब्जा कर रहा था उसी समय ये रिपोर्टिंग कर रहे थे वहां पर, तो इसी रिपोर्टिंग के दौरान उनकी मृत्यु हो जाती है, एक उनके ऊपर बॉम्ब गिरने से या ऐसा कुछ हुआ था दोस्तों जिसके कारण उनकी मृत्यु हो गई थी, गोली लगी थी या बॉम्ब गिरा था, ऐसा कुछ हुआ था जिसके कारण उनकी मौत हो गई थी। ठीक है, दानिश सिद्दीकी को दूसरी बार पुलित्जर पुरस्कार मिला है। उन्हें 2008 में जो रोहिंग्या संकट पैदा हुआ था उसको उन्होंने कवरेज किया था और उसमें जो चित्र दर्शाए गए थे वो बहुत ही बेहतरीन थे और सच्चाई को बयां कर रहे थे, तो उन्होंने पुलित्जर पुरस्कार 2018 में भी जीता हुआ है। ठीक है दोस्तों, पुलित्जर बोर्ड ने यूक्रेन के पत्रकारों को विशेष प्रशस्ति पत्र प्रदान किए हैं। यानी अभी हाल ही में जो यूक्रेन और रसिया के बीच युद्ध चल रहा है उसी को देखते हुए जो पुलित्जर पुरस्कार को प्रदान करने वाला जो बोर्ड है उसने यूक्रेन के पत्रकारों को विशेष प्रशस्ति पत्र प्रदान किए हैं।
दोस्तों, पुलित्जर पुरस्कार को याद रखिएगा, ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है और इस पुरस्कार की शुरुआत हंगेरियन अमेरिकी पत्रकार जोसेफ पुलित्जर ने की थी और पहली बार 1917 में प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजत कुमार कर का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस भाषा के लेखक थे? आंसर है उड़िया। तो रजत कुमार कर जो हैं वो उड़िया भाषा के लेखक थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है 88 वर्ष की उम्र में। दोस्तों, उन्हें साहित्य और शिक्षा के लिए 2021 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। वह लगभग 60 सालों तक टीवी और रेडियो पर वार्षिक रथ यात्रा के दौरान अपनी कमेंट्री के लिए जाने जाते थे। उन्होंने भगवान जगन्नाथ पर भी कुछ पुस्तकें लिखी हैं। तो याद रखिएगा कि जो रजत कुमार कर हैं वो एक उड़िया लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरम उत्सव हाल ही में किस राज्य में सेलिब्रेट किया गया है? आंसर है इसका केरल। पूरम उत्सव किस राज्य में सेलिब्रेट किया गया है? केरल में सेलिब्रेट किया गया है। कब? 9 मई 2022 को। तो दोस्तों 9 मई 2022 को त्रिशूर के वड़ वडक्कुमनाथ मंदिर में पूरम उत्सव का आयोजन किया गया। ठीक है, पूरम त्योहार की बात करें तो यह एक वार्षिक उत्सव है, यानी हर साल मनाया जाता है। यह गर्मियों की फसल के बाद वल्लुवनाडु क्षेत्र में और उत्तर मध्य केरल में मनाया जाता है, यानी आयोजित किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। विंग्स इंडिया 2022 में सामान्य श्रेणी के अंतर्गत किस हवाई अड्डे को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में चुना है? तो इसका आंसर है केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो जो केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा है, इसने विंग्स इंडिया 2022 में सामान्य श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का जो अवार्ड है वो जीता है। ठीक है, इसके अलावा कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने विंग्स इंडिया 2022 में कोविड चैंपियन का पुरस्कार जीता है। नागरिक उड्डयन मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया और सीआईएएल के प्रबंध निदेशक हैं एस सुहास, तो उन्होंने कोविड चैंपियन पुरस्कार प्राप्त किया है। तो ये सभी पॉइंट जो हैं वो आप नोट करते जाइएगा। अब आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे तो उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। केंद्रीय खेल मंत्री कौन है? गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नामक पुस्तक किसने लिखी है? और इमैनुअल मैक्रोन हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो इन तीनों प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। राजा गुप्ता को आप अनअकैडमी पर फॉलो कर लें, कोड यूज करें राजा नंबर वन। ऑडियो लेक्चर अगर आपको सुनना है तो खबरी पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, वहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर आपको मिल जाते हैं। दोस्तों इस लेक्चर को आप लाइक करिए अगर आपको पसंद आया है, शेयर जरूर करिएगा सभी दोस्तों को। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।